हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Educational Study point YouTube channel पे। तो देखिए दोस्तों, SSC CHSL exam 2023 आज से आपके एग्ज़ाम शुरू हो चुके हैं। आज आपके 2 अगस्त का फोर्थ शिफ्ट का एग्ज़ाम खत्म हो चुका है। तो 2 अगस्त fourth shift exam analysis अपने इस वीडियो में कवर करेंगे। तो आज जिन भी दोस्तों का CHSL exam था चौथी शिफ्ट में 2 अगस्त को, वो सभी साथी इस वीडियो में ध्यान से एंड तक बने रहिएगा। चौथी शिफ्ट में पूछे गए सभी जीके, जीएस और करंट अफेयर के सभी क्वेश्चनों के राइट आंसर आपको इसी वीडियो के माध्यम से पता लग जाएंगे। और जिन भी दोस्तों का नेक्स्ट शिफ्ट में एग्जाम है वो सभी साथी इस पूरे वीडियो को ध्यान से एंड तक जरूर अटेंड कीजिएगा। एग्जाम काफ़ी लंबा चलने वाला है और डेली शिफ्टों में कंटिन्यूसली जीके जीएस के क्वेश्चन रिपीट होंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं, वीडियो में ध्यान से एंड तक बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। चौथी शिफ्ट का पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि हरि प्रसाद चौरसिया किस वाद्य यंत्र से संबंधित है। बात करते हैं हरि प्रसाद चौरसिया की, तो ये बांसुरी वादन से संबंधित है। तो बांसुरी इस क्वेश्चन का राइट आंसर था। उन्नीस सौ चौरासी में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार इन्होंने प्राप्त किया और इन्हें 2000 में भारत के दूसरे उच्चतम नागरिक सम्मान पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया गया। भारत में जो अन्य प्रमुख बांसुरी वादक हैं उनमें एन लीला है, पन्नालाल घोष हैं, राजेंद्र प्रसाद है और वी कुंजामणि है, जो कि नेक्स्ट शिफ्ट में आपसे पूछे जा सकते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि सिंधु सभ्यता कितने वर्ष पुरानी है। सिंधु सभ्यता की अपने बात करते हैं तो ये 8000 साल पुरानी है। हिसार जिले में राखीगढ़ी पुरातात्विक स्थल हमारी सभ्यता के 5000 साल पुराने इतिहास को फिर से लिखने वाला है। अब ये सूखी सरस्वती नदी के तट पर स्थित है। यह भारतीय उपमहाद्वीप का सबसे बड़ा क्या है, हड़प्पा स्थल भी है। चौथी शिफ्ट का अगला क्वेश्चन पूछा गया, राष्ट्रपति पर जो महाभियोग की प्रक्रिया है वो किस अनुच्छेद में है। राष्ट्रपति पर जो महाभियोग की प्रक्रिया है ये अनुच्छेद 61 में है। तो आर्टिकल 61 आपका राइट आंसर था। अनुच्छेद 59 में राष्ट्रपति के कार्यालय की शर्तें बताई गई है। अनुच्छेद 63 में भारत के उपराष्ट्रपति के बारे में बताया गया है। इसके अलावा अनुच्छेद 66 में उपराष्ट्रपति के चुनाव के बारे में बताया गया है, जो कि नेक्स्ट शिफ्ट में आपसे पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया, लोहड़ी महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है। बात करते हैं लोहड़ी महोत्सव की, तो ये पंजाब राज्य में सेलिब्रेट किया जाता है। माघ के महीने में मनाया जाने वाला ये पंजाब का फसल त्यौहार है लोहड़ी। ठीक है दोस्तों, यह त्यौहार हर साल 13 जनवरी को बहुत उत्साह और जोश के साथ मनाया जाता है। ठीक है, तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। चौथी शिफ्ट का अगला क्वेश्चन पूछा गया कि प्रथम पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या था। तो प्रथम पंचवर्षीय योजना 1951 से 1956 तक थी। ठीक है दोस्तों, काफ़ी बार पूछा जा सकता है कि पंचवर्षीय योजना की शुरुआत कब हुई थी, 1951 से हुई थी आपके जवाहरलाल नेहरू के टाइम में। ठीक है, इसकी जो लक्ष्य वृद्धि रखी गई थी वो 2.1 थी और वास्तविक वृद्धि कितनी थी, 3.6 थी। ये हैरोड डोमर मॉडल पर आधारित थी। इस योजना का उद्देश्य कृषि, मूल्य स्थिरता, बिजली और परिवहन आदि पर यह केंद्रित थी। इसके अलावा बात करते हैं दूसरी पंचवर्षीय योजना की, जिसका टाइम पीरियड 1956 से उन्नीस सौ इकसठ तक था और जो दूसरी पंचवर्षीय योजना है वो महालनोबिस मॉडल पर क्या थी, आधारित थी। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। अगला क्वेश्चन पूछा गया चौथी शिफ्ट का कि पश्चिम की ओर बहने वाली नदी कौन सी है? तो पश्चिम दिशा की ओर बहने वाली नदियों में नर्मदा, ताप्ती, इसके अलावा लूनी, घाघर, माही और साबरमती नदी आती है। पूर्व की ओर बहने वाली प्रमुख नदियाँ गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, महानदी है, लेकिन नर्मदा और ताप्ती पश्चिम की ओर बहने वाली क्या है, प्रमुख नदियाँ। तो आप बता रहे हैं आपको ऑप्शन में क्या दिया गया था। अगला क्वेश्चन पूछा गया विटामिन सी किस बीमारी से संबंधित है? तो विटामिन सी से स्कर्वी नामक रोग होता है, ठीक है, क्योंकि शिशुओं को मां का दूध आमतौर पर पर्याप्त विटामिन सी की आपूर्ति करता है और शिशु विटामिन की पूर्ति के साथ मजबूत होता है। संयुक्त राज्य अमेरिका में स्कर्वी यदकत देखा जा सकता है, लेकिन शराबियों और कुपोषित वृद्ध लोगों में हो सकता है, ठीक है। विटामिन सी से जो बीमारी संबंधित है या होती है वो कौन सी है, स्कर्वी है, ठीक है दोस्तों। अगला क्वेश्चन पूछा गया मोहिनीअट्टम नृत्य किस राज्य से संबंधित है? मोहिनीअट्टम जो नृत्य है वो केरल से संबंधित है। इसकी उत्पत्ति सोलहवीं शताब्दी में मानी जाती है। मोहिनी के रूप में विष्णु के पुनर्जन्म में महिलाओं द्वारा हिंदू भगवान विष्णु की याद में ये नृत्य किया जाता है। डॉक्टर सुनंदा नायर मोहिनीअट्टम में मास्टर डिग्री हासिल करने वाली भारत की पहली महिला बनी, ठीक है। इसके अलावा मोहिनीअट्टम नाट्य शास्त्र की लास्य शैली पर आधारित है। इसके अलावा पूछा जा सकता है झूमर कहाँ का नृत्य है, तो ये हरियाणा का है। विदेशिया कहाँ का है, बिहार का है। अगला क्वेश्चन पूछा गया बाबर ने कौन सी उपाधि धारण की थी? गाजी की उपाधि धारण की थी। खानवा के युद्ध जो कि पंद्रह सौ सत्ताईस में हुआ, इसके बाद बाबर ने गाजी की उपाधि धारण की थी। राणा सांगा और मुगलों की सेना के बीच ये लड़ाई हुई थी जिसने भारत में मुगल शासन की स्थापना की। बाबर भारत में पहला मुगल शासक था। ये भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि भारत में पहला मुगल शासक कौन था? बाबर था। बाबर का जन्म चौदह सौ तिरासी फरगना उज्बेकिस्तान में हुआ था। इसके अलावा बाबर ने जो पानीपत का प्रथम युद्ध लड़ा था वो बाबर और इब्राहिम लोदी की सेना के मध्य में लड़ा गया था। कब लड़ा गया था? इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस को। उन्होंने तुजुक ए बाबरी जो बादा सॉरी बाबर की आत्मकथा है वो तुर्की भाषा में लिखी थी। ये बात भी आपको ध्यान में रखनी है। आगे हम सुबह वाली शिफ्टों में कुछ और अदर हमें क्वेश्चन मिले हैं वो कवर करेंगे। तो क्वेश्चन था कि मुंडारी नृत्य किस राज्य से संबंधित है, तो ये झारखंड राज्य की जनजातियों द्वारा किया जाने वाला प्रमुख नृत्य है। इसके अलावा ये झारखंड के प्रमुख नृत्य आप जरूर ध्यान में रखिएगा। अगला एक क्वेश्चन पूछा गया, दक्षिण भारतीय वास्तुकला शैली के मंदिरों के आंगन में शिला का स्तंभ बना रहता है उसे क्या कहते हैं? तो इस शिला के स्तंभ को स्तूपिका कहा जाता है। तो स्तूपिका आपका बिल्कुल राइट आंसर था। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि गांधीवादी सिद्धांतों पर आधारित नीति निर्देशक सिद्धांत कौन से हैं, उसमें अनुच्छेद पूछा गया था। तो आर्टिकल 40 आपको दिया गया था जो कि आपका राइट आंसर था। आर्टिकल 40 जो है वो पंचायतों के संगठन से संबंधित है। आर्टिकल 43 कुटीर उद्योगों को बढ़ावा देने से रिलेटेड है। 43 बी सहकारी उद्योग से संबंधित है। आर्टिकल 46 एस सी, एस टी और अन्य पिछड़े वर्गों के विकास से संबंधित है। आर्टिकल 47 नशीले पदार्थों के निषेध से संबंधित है। 48 गो हत्या पर प्रतिबंध से क्या है, संबंधित है। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि किसके तहत यह प्रावधान किया गया है कि पुरुष एवं स्त्री को समान कार्य हेतु समान वेतन दिया जाना सुनिश्चित किया जाएगा। तो ये अनुच्छेद 39 डी के तहत क्या है, सुनिश्चित किया गया, जो कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर था। अगला क्वेश्चन पूछा गया सूरजकुंड मेला कहाँ आयोजित होता है? तो सूरजकुंड मेला फरीदाबाद हरियाणा में आयोजित होता है। अंबुबाची मेला कामाख्या मंदिर असम में होता है। चंद्रभागा मेला झालरापाटन झालावाड़ राजस्थान में होता है। त्रिशूर पूर्णम ये आपके त्रिशूर केरल में होता है। गंगा सागर मेला गंगा सागर द्वीप पश्चिम बंगाल में होता है। पुष्कर मेला पुष्कर राजस्थान में होता है, जो कि आपको ध्यान में रखना है। अगला ही क्वेश्चन पूछा गया कि पोषण और जीवन स्तर के लिए लोक स्वास्थ्य में सुधार का कर्तव्य किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो ये आर्टिकल 47 में इसके बारे में बताया गया है। अगला ही क्वेश्चन है कि फुटबॉल में पेनल्टी मार्क और गोल के बीच की दूरी कितनी होती है? तो ये 12 यार्ड्स या फिर 11 मीटर की होती है। तो आज की चौथी शिफ्ट में पूछे गए सभी क्वेश्चनों का exam analysis कर लिया। वीडियो का अंत तक देखा, धन्यवाद। पसंद आइए लाइक और शेयर जरूर करें।